अगर आप अपने बालों के जढ़ने से काफी ज़्यादा परिशान है तो आज मैं कुछ ऐसे टिप्स लाई हूँ जिने अपनाने के बाद आपके बालों के जढ़ना काफी कम हो जाएगा उमीद करूंगी वीडियो आपको पसंद आएगा अपनी डाईट में प्रोटीन, विटामिन, A, B, C, D शामिल करें इसके लावा ऐसा खाना खाएं जिसमें आईरन ज़्यादा मात्र में हो इनकी कमी से भी हमारे बाल काफी जढ़ते हैं बालों की जरूरत के हिसाब से ही शेंपू चुने ना कि फैशन की हिसाब से बाल ड्राई है, ओयली है, रूके है या बालों में डेंडरफ है ये देखकर ही अपने शेंपू का चुनाफ करना चाहिए डेंडरफ भी बाल जड़ने के वज़ा बनते हैं इसलिए बालों में एंटी डेंडरफ शैंपू लगाएं या फिर आप दही में तेल मिलाके अपने बालों में लगा सकते हैं या तेल में निबू करस मिलाके बालों की जड़ों में लगाएं ऐसा करने से भी डेंडफ से छुटकारा मिलता है अगर आप रोजाना बालों में एक ही तरफ से मांग निकालते हैं या फिर अपने बालों को बहुत टाइट भांते हैं तो ऐसा ना करें इस वज़े से भी बाल जड़ते हैं और अपने बालों को हेर्स्ट्राइल भी बदलते रहें और चोटी भी टाइट ना करें बालों को मजबूती देने के लिए हेर मास लगाया जा सकता है नीबू और अंडे की हेर मास को अपने बालों में लगाएं फिर बालों को अच्छे से धो दें, इससे भी बाल मजबूत बनेंगे एक कटोरी में नारील का तेल गरम करें उसमें करी पते डाल कर काला होने तक पकाएं जब तेल ठंडा हो जाए तो उसे चानने और सिर्ध होने से दो गंटे पहले इस तेल की मालिश अपने बालों की जड़ों में करें कोशिश करें कि गिले बालों को कभी जोड से ना जाड़े और नहीं उन्हें बांदे ऐसा करने से भी बालों की जड़े कमजोर हो जाती हैं और बाल जादा जढ़ने लगते हैं सबसे जरूरी है कि बालों को जणने से बचाने के लिए हफ़ते में कम से कम दो बार बालों की अच्छे से तेल से मालिश करनी चाहिए चाहिए तो वो सरसो का तेल हो जैतुन का हो या नाजिल का तेल अच्छे से बालों की इस तेल से मालिश करें आशा करती हूं कि आपको आज की जो टिप्स हैं वो सारी पसंद आए और अगर पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल भी न भूले जोसन सागर आपका स्वागत है थैंक्स फॉर वाचिंग